नमस्कार दोस्तों, DB Electronics Dhuliyan Bazaar में आपको बहुत बहुत स्वागत। आज मैं फिर चलाया हूँ एक नया वीडियो लेकर PON EDFA WDM के ऊपर, जो Cable TV में यूज़ होता है और ये अपकमिंग में बहुत कोई यूज़ करने वाला है, ये अपग्रेड वर्जन है। तो इसी के बारे में हम आपको बताएंगे कैसे आपको जो है सेटअप करना है, क्या-क्या इसमें फैसिलिटीज़ है, ये सारे डिटेल्स हम आपको बताएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले हमारा जो चैनल है DB Electronics, आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊं आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। PON EDFA आप कनेक्ट कैसे किया जाता है। PON EDFA का काम जो है बेसिकली होता है कि आप Cable TV के लिए Transmitter यूज़ करते हैं और Broadband के लिए OLT use करते हैं। तो Cable TV Broadband के लिए अलग-अलग आप तार लेके जाते हैं जो फाइबर ऑप्टिकल है, घ-, कस्टमर के घर में भी आप दो ही लेके जाते हैं। लेकिन PON EDFA के जरिए जो हम WDM भी बोला जाता है, उसके जरिए जो है आप एक ही केबल में यानी एक ही फाइबर में जो है आप दोनों सर्विस दे सकते हैं। दोनों बोलेंगे तो ठीक नहीं होगा, तीनों सर्विस दे सकते हैं। तीनों सर्विस क्या क्या? लैंडलाइन सर्विस, केबल सर्विस और Broadband सर्विस। तो इसके लिए जो है क्या डायग्राम है, किस तरीके से आपको करना होगा, ये हम आपको बताएंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो है ये जो देख पा रहे हैं ये CCTV Transmitter है। दूसरा क्या लगेगा हमें, OLT। तो ये Transmitter है, Transmitter से आप केबल चलाते हैं और ये OLT, OLT से आप Broadband चला रहे हैं अभी। लेकिन अपकमिंग जो WDM आने वाला है उसमें क्या होगा और किस तरीके से चला पाइएगा अब दिखाते हैं आपको। तो ये जो है PON EDFA या तो फिर WDM, ये, ये जो है एक ही फाइबर में जो है नेट एंड केबल दोनों दिखा देता है। तो चलिए मैं डायग्राम के थ्रू सम, समझाते हैं कि कैसे आपको ये कनेक्शन देना है आपको कस्टमर को। तो आप यहाँ पे तीनों चीज़ देख पा रहे हैं, Transmitter, EDFA एंड OLT। अब देखिए यहाँ पे एक लाइन आया है, जो आप Transmitter है, Transmitter आउट जो है ये केबल लाइन का जो Transmitter है पंद्रह पचास सिक्स डी बी इन जो है इस EDFA में इस पोर्ट में डाल देना है। तो फिर ये EDFA से जो है यहाँ से जो है केबल निकल गया। अभी जो है OLT है, ये OLT से आउट होकर यहाँ पे जो ब्लू वाला देख रहे हैं आप, ब्लू वाला में आपको लाइन दे देना है इनका। इसमें जो है तेरह दस चौदह नब्बे ईपोन जीपोन जो भी हो ओएलटी आपका ये edfa में काम करता है। तो क्या होता है एक्चुअली बेसिकली जो है तीन रेशियो होता है, तेरह दस चौदह नब्बे पंद्रह पचास। पंद्रह पचास में जो है केबल चलता है और तेरह दस चौदह नब्बे में चलता है Internet यानी Broadband. तो ये कनेक्शन हो जाने के बाद ये दोनों को जो है एक साथ, यानी ये जो देख रहे हैं आप केबल और ये नेट, इसको एक साथ मिलाकर इस यानी इस पोर्ट से जो है एक तार निकलकर जो निकलेगा वो मिक्सिंग होके निकलेगा edfa से। तो नेक्स्ट सिनेरियो में चले जाते हैं। नेक्स्ट सिनेरियो में क्या है, कनेक्शन देने के लिए three type of connection process होता है हम लोगों के पास। थ्री टाइप मतलब प्रोसेस एक होता है, कोई कस्टमर होता है कि उसे सिर्फ Internet चाहिए, सिर्फ Internet, तो उसके लिए एक, एक प्रोसेस होता है। और एक कस्टमर होता है कि मुझे Internet और केबल दोनों चाहिए, तो फिर उसके लिए अलग प्रोसेस होता है। और लास्ट प्रोसेस यानी तीसरा प्रोसेस जो है ट्रिपल पे बोला जाता है इसे, ट्रिपल प्ले, इसीलिए बोला जाता है कि वॉइस Cable Internet आपको एक साथ मिलते हैं एक ही फाइबर में। तो ये तीनों तरीका कनेक्शन जो है आपको मैं दिखाऊंगा। चले जाते हैं प्रोसेस वन ओनली Internet वाले में। तो अब यहाँ से निकलकर जो है एक पैच कॉर्ड या फाइबर के थ्रू हमें कस्टमर के घर लेके जाना है, स्प्लिटर मारना है, उसके बाद जो है ONU एक सेट करना है। ये ओनली Internet के लिए ONU सेट करना है। अब ONU, ONU क्या करता है, ONU में जो है ये मॉडेम का काम करता है। यहाँ पे फाइबर ऑप्टिकल से अंदर जाकर बाहर जो है कैट सिक्स के जरिए यानी एथरनेट के जरिए राउटर में चले जाता है। तो नेक्स्ट हमें क्या कनेक्ट करना होगा, राउटर। अब राउटर कनेक्ट होने के बाद यहाँ पे कॉन्फ़िगर करना पड़ता है। कॉन्फ़िगर हो जाने के बाद आप यहाँ से लैपटॉप, टीवी, डेस्कटॉप या तो बहुत सारे चीज़ जो है आप कनेक्ट करके Internet के थ्रू चला सकते हैं। और मोबाइल वाईफाई तो सभी में रहता ही है, मोबाइल वाईफाई भी आप ये राउटर के जरिए कर सकते हैं। तो ये हो गया ओनली Internet वाला कनेक्शन। अब दूसरा कनेक्शन क्या होता है, बहुत सारे कस्टमर बोलता है मुझे Internet और केबल दोनों चाहिए। तो इसके लिए क्या करना होगा आपको, केबल और Internet के लिए प्रोसेस जो है Internet एंड केबल के लिए, ये अभी जो है मैं डायग्राम में आपको समझाता हूं। तो देखिए इसी पोर्ट से जो है एक आया है ये मशीन पे। ये मशीन क्या चीज है, ये मशीन है W D M C A T V receiver. इसमें आपको ये पैच कॉर्ड यहाँ पे जाने के बाद तेरह चालीस, तेरह दस चौदह नब्बे यहाँ से निकाल देगा Internet के लिए, और पंद्रह पचास डायरेक्ट यहाँ से जो है आरएफ निकाल कर आपको Cable TV में कन्वर्ट कर देगा। तो नेक्स्ट आप ये डिवाइस लगाने के बाद यानी डब्ल्यूडीएम लगाने के बाद आपको लगाना होगा Internet के लिए ओएनयू, उसके बाद एक राउटर, और फिर आप इस राउटर से laptop, desktop, Android TV, mobile चाहे जो भी हो चलाइए। बाकी रहा क्या, ये Cable TV. Cable TV यहाँ से निकलकर जो आरजे सिक्स कनेक्ट ये केबल देकर जो है आपको कनेक्ट करना पड़ता है यहाँ पे सेट टॉप बॉक्स में। सेट टॉप बॉक्स में आने के बाद ये टीवी में चला जाएगा और आपका टीवी चलता रहेगा। तो ये एक ही फाइबर में देखिए आया है दोनों चीज, एक ही फाइबर यहाँ पे इनपुट हो रहा है और आउटपुट में दो दे रहा है। एक तो आरएफ पॉइंट निकल कर जो है आप टीवी में चला जा रहा है Cable TV, और दूसरा पॉइंट से निकल कर यानी ये ऑप्टिकल पावर निकल कर जो है आपका ओ एन you on करके Broadband सर्विस भी देता है। तो ये हो गया हम लोगों का second process internet and cable. अब तीसरा प्रोसेस क्या आता है? तीसरा प्रोसेस ट्रिपल प्ले वाला होता है। ट्रिपल प्ले क्या है? ट्रिपल प्ले में जो है आप Internet, Broadband, Cable TV, ये तीनों चीज जो है एक ही फाइबर से आप चला सकते हैं। तो इसका प्रोसेस, इसमें भी बहुत सारे प्रोसेस होता है, ट्रिपल प्ले में बहुत सारे प्रोसेस से भी आप कनेक्शन कर सकते हैं, लेकिन आज मैं इस वीडियो में एक ही प्रोसेस के बारे में बताऊंगा। ये अपकमिंग अभी आने वाला है, अभी वेस्ट बंगाल में इतना आया नहीं है, बहुत कोई यूज कर रहा है लेकिन बहुत ही कम है। शायद आपको इस बार में वीडियो ना ही मिले यूट्यूब में, लेकिन ये आने वाला है। तो ये चीज क्या है, ये देखिए यहाँ से जो है दोनों तार यहाँ से अटैच होने के बाद यहाँ से सिंगल एक फाइबर चला आएगा edfa से। अब यहाँ पे जो है लगेगा C A T V O N U router. अब ये C A T V O N U router क्या है? ये C A T V O N U router एक ही राउटर है, ओ एन टी बोल सकते हैं आप, राउटर बोल सकते हैं, Cable TV के लिए बोल सकते हैं। यहाँ पे एक फाइबर में जो है आप इनपुट देने के बाद ये राउटर का काम करने लगेगा, इसमें कोई मॉडेम अलग से लगना, लगाने की कोई जरूरत नहीं। और इसमें एक ये देखिए वॉइस वाला पोर्ट दिया है, ये लैंडलाइन चलाने के लिए आप लैंडलाइन जो है इसमें यूज कर सकते हैं। बाकी ये दो पोर्ट आप एथरनेट के देख रहे हैं, यानी Cable TV चलाने के लिए। और यहाँ पे देखिए एक पोर्ट दिया गया है, ये जो है आरएफ पॉइंट, यानी सेट टॉप बॉक्स चला के लिए, चलाने के लिए। तो अभी मैं डायग्राम में आपको समझाता हूँ कैसे होता है। ये देखिए वॉइस वाला पोर्ट जो है आपके फोन में कनेक्टेड हो गया। अब ये लैंडलाइन आप यूज़ कर सकते हैं। हाँ, लेकिन इसके लिए जो है आप जिस सर्विस आईएसपी, जो आप आईएसपी है जिससे आप सर्विस लिए है, उसका जो है लैंडलाइन वाला सर्विस होना चाहिए। इसके लिए अलग से कोई चार्ज नहीं लगता, फिलहाल जितना भी कंपनी से अलग से चार्ज नहीं लेता है, लेकिन अगर सर्विस होता है तो आपको इसी में जो है चल जाएगा, एक ही फाइबर में, अलग से फाइबर डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। सेकंड क्या है, ये जो आर एफ पॉइंट है ये सेट टॉप बॉक्स में चला जाएगा, सेट टॉप बॉक्स में से टीवी चला जाएगा। ये Cable TV जैसे चलता है चैनल में वैसे ही चलते रहेगा। अब ये एथरनेट पोर्ट वाला क्या काम करेगा, डेस्कटॉप में आप लगा सकते हैं, स्मार्ट टीवी में लगा सकते हैं, लैपटॉप में लगा सकते हैं, और दो एंटीना जो दिख रहे हैं आप मोबाइल में भी चला सकते हैं। तो ये है टोटल PON EDFA यानी डब्ल्यू डी एम का फुल डायग्राम, जो ट्रिपल पे बोला जाता है इसे। एक्चुअली यही जो है रेवोल्यूशन आने वाला है अपकमिंग दिनों में। ये बहुत जल्द हमारे यहाँ पे लॉन्च भी होने वाला है। ऐसे तो बाहर लॉन्च हो चुका है लेकिन हमारे यहाँ पे आए नहीं है, ये सर्विस आने वाला है। तो यही है टोटल PON EDFA का डिटेल्स। तो आशा करते हैं आपको जो है ये जानकारी मिल गया है कि कैसे आपको कनेक्शन करना है, डब्ल्यू डी एम कैसे कनेक्शन करना है, उसके बाद सी टी वी से लेकर कैसे आपको यहाँ पे आकर जो है सी टी वी से edfa में डालना है, यहाँ से ओ एल टी से जो, जो है आपको कॉन्फ़िगर करने के बाद यहाँ से निकल, निकलेगा। पूरा डायग्राम में आपको समझा दिया गया है। बस इसी तरीके से सिंपली चलेगा। कोई किसी के घर में जो है आपको दो तीन वायर डालने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगा, बस एक ही वायर जाएगा, यहाँ से आप स्प्लिटर मार के आप सारे कनेक्शन देते जाइए। ऐसे ओ एल टी के बारे में आपको बता दें, बहुत सारे कोई ये भी बोलता है कि जीपोन वाला चलेगा, ईपोन वाला नहीं चलेगा, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। PON EDFA दोनों में चलेगा, दोनों में, जीपोन हो चाहे ईपोन का हो, दोनों में चलेगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो बस आज के लिए बस इतना ही। अंत तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छा लगा हो, जानकारी अच्छा लगा हो, तो ज़रूर हमारा जो पेज है Dhuliyan Bazaar DB Electronics, इसको सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट भी कीजिए। कोई अगर जानकारी चाहिए तो जानकारी आप ले सकते हैं। ऐसे हम लोग, हमारा दुकान है, दुकान से जो है हम यही प्रोडक्ट सेल करते हैं। ये जो आप देख रहे हैं आप टोटल ये, ये सी टी वी वाला प्रोडक्ट, edfa वाला product, O L T internet broadband के सारे जो चीज़ हमारे स्टोर में मिल जाएगा। हम लोगों का जो है ऑनलाइन स्टोर्स भी है, आप चाहे तो हमारे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी चेक कर सकते हैं, लिंक वहाँ पे सारे दे दिया जाएगा। आप कैटलॉग देखिए, उसके बाद ऑनलाइन ऑर्डर कीजिए, सी ओ डी भी मिल जाएगा। तो बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।